गुड मॉर्निंग क्लास. पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था नाइल रिवर के बारे में या नील नदी के बारे में, और नाइल रिवर के बारे में हमने पढ़ा था और बताया था आपको कि ये क्या है, longest river of the world, विश्व की सबसे लंबी नदी है। और आज हम लोग पढ़ने चल रहे हैं largest river of the world, विश्व की सबसे बड़ी नदी के बारे में, जिसका नाम क्या है, Amazon river. तो हम पढ़ेंगे Amazon river के बारे में। Amazon river, Amazon river या अमेजन नदी के बारे में हम कहेंगे, अमेजन नदी, Amazon river किस कॉन्टिनेंट की रिवर है, तब हम कहेंगे Amazon river है साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट की। किस कॉन्टिनेंट की? साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट की। यह दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप की क्या है, यह दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप की नदी है। और Amazon river के बारे में हमने कहा कि ये क्या है, तो आप कह सकते हैं largest river of the world, largest river of the world. यह विश्व की क्या है, यह विश्व की सबसे बड़ी नदी भी है। यानी हम पढ़ रहे हैं किसके बारे में, largest river of the world, विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है, Amazon river. या किस कॉन्टिनेंट की रिवर है, तो साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट या दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप की रिवर है। और इसी के साथ साथ हम ये भी कह सकते हैं कि second longest river of the world भी है। यानी ये क्या है, second longest, second longest river of the world, यह विश्व की दूसरी सबसे लंबी नदी भी है। यानी ये क्या है, एक तरफ तो हम देख रहे हैं largest river of the world, यह विश्व की सबसे बड़ी नदी है, और साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं second longest river of the world, यानी यह विश्व की दूसरी सबसे लंबी नदी भी है। और इस Amazon river की लेंथ या लंबाई कितनी है, तो लगभग यानी अप्रॉक्स चौंसठ सौ किलोमीटर क्या है इसकी लंबाई है। जबकि हमने पढ़ा था किसके बारे में, नाइल रिवर के बारे में, यानी नील नदी के बारे में, तो नील नदी किस कॉन्टिनेंट की रिवर थी, तो वहाँ हमने बताया था नाइल रिवर किस कॉन्टिनेंट की थी, अफ्रीका कॉन्टिनेंट की या अफ्रीका महाद्वीप की रिवर थी नाइल रिवर। और साथ साथ ये भी हमने देखा था ये क्या थी, longest river of the world, यानी longest river of the world थी। यह विश्व की क्या थी, यह विश्व की सबसे लंबी नदी थी। और ये भी हमने पढ़ा था कि इसकी लंबाई कितनी है, तब इसकी लंबाई हमने देखा था six six five zero kilometre इसकी क्या थी, लंबाई थी। यानी longest river of the world जब हमसे क्वेश्चन किया जाएगा longest river of the world, विश्व की सबसे लंबी नदी, तब हम आंसर करेंगे नाइल रिवर। जब हमसे आंसर किया जाएगा, जब हमसे क्वेश्चन किया जाएगा कि second longest river of the world, विश्व की दूसरी सबसे लंबी नदी कौन सी है, तब भी हम आंसर करेंगे Amazon river. लेकिन अगर हमसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि largest river of the world, विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है, तब हमें आंसर करना है Amazon river.
आगे बढ़ते हैं हम लोग और Amazon river के बारे में थोड़ा और पढ़ते हैं। Amazon river पेरू में कहाँ से निकलती है? साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में। तो Amazon river का सोर्स क्या है? साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में ये रिवर कहाँ से निकल रही है, यानी इसका स्रोत क्या है, इसका उद्गम कहाँ से होता है? तो Amazon river निकलती कहाँ से है? Amazon river निकलती है साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में एंडीज माउंटेन से। किस पर्वत से? एंडीज माउंटेन से निकलती है या एंडीज पर्वत से निकलती है। एंडीज माउंटेन के बारे में अगर हम जानें, एंडीज माउंटेन किस कॉन्टिनेंट में है, तो जाहिर सी बात है Andes mountain South America continent का माउंटेन है। और एंडीज माउंटेन के बारे में हमें जानना है ये है क्या, तो हम कहेंगे longest mountain of the world. यह क्या है? Longest mountain of the world. यह विश्व का क्या है? यह विश्व का सबसे लंबा पर्वत है। कौन सा? एंडीज माउंटेन विश्व का सबसे लंबा पर्वत है। और एंडीज माउंटेन की लेंथ या लंबाई कितनी है, तब हम कहेंगे एंडीज माउंटेन की लेंथ या लंबाई कितनी है, लगभग अप्रॉक्स में हम कहेंगे लगभग बहत्तर सौ किलोमीटर क्या है, बहत्तर सौ किलोमीटर इसकी लेंथ या लंबाई है किसकी? एंडीज माउंटेन की, एंडीज पर्वत की। ठीक, तो हमने देखा कि जो Amazon river है, Amazon river का सोर्स क्या है? एंडीज माउंटेन। लेकिन एंडीज माउंटेन का एक्सटेंट या विस्तार साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट के कई सारे कंट्री में है। और ये रिवर कहाँ से निकलती है, तो एंडीज माउंटेन के पेरू वाले पार्ट से क्या होगी, ये रिवर निकलेगी। और पेरू से आगे बढ़ेगी कोलंबिया, कोलंबिया से आगे बढ़ेगी ब्राज़ील होती हुई फ्लो करती है। यानी अगर हम कहें कि largest river of the world, जिसको हम क्या कह रहे हैं Amazon river, वो कितने कंट्री से फ्लो करती है या कितने कंट्री से होकर प्रवाहित कर होती है, तो तीन कंट्री से। एक तो पेरू से निकल रही है तो पेरू जाएगी, पेरू से आगे बढ़ेंगे आपको एक कंट्री मिलेगा कोलंबिया, और कोलंबिया से आगे बढ़ेंगे तो आपको एक कंट्री मिलेगा पेरू, कोलंबिया के साथ साथ ये ब्राज़ील में भी फ्लो करती है। इसके साथ ये अपने पानी को ले जाकर कहाँ गिराती है? अटलांटिक ओशियन में। यानी इस रिवर का जो माउथ होगा वो क्या होगा? अटलांटिक ओशियन, अटलांटिक ओशियन या अटलांटिक महासागर में, अटलांटिक महासागर में अपने पानी को ले जाकर गिरा देती है। थोड़ा सा एक फिगर के माध्यम से इस चीज़ को हम लोग समझते हैं। अगर ये मान लें साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट है, ये दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप है, इस तरह से हम बना लेते हैं इसे, ये साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट है या दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप है। तो दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में यहाँ आपको इस तरह से एक माउंटेन दिखाई देगा। यहाँ इसी का नाम क्या है? इसी का नाम है एंडीज माउंटेन या एंडीज पर्वत। यहाँ आपको मिलेगा पैसिफिक ओशियन, प्रशांत महासागर। इस क्षेत्र में आपको मिलेगा कैरिबियन सी या कैरिबियन सागर, और इस क्षेत्र में आपको मिलेगा अटलांटिक ओशियन या अटलांटिक महासागर। ठीक, अटलांटिक ओशियन या अटलांटिक महासागर।
और यहाँ से इसके पेरू वाले हिस्से से हमने कहा पेरू वाले हिस्से से एक रिवर निकलती है जिसका नाम क्या है? Amazon river. पेरू से ऐसे निकलेगी और ऊपर कोलंबिया होती हुई ये ब्राज़ील में आएगी और ब्राज़ील में ऐसे आते हुए ये कहाँ जाएगी? कैरिबियन सी या कैरिबियन सी में ये डेल्टा बनाती हुई रिवर जाके गिर जाती है। कैरिबियन सी किसका पार्ट है? अटलांटिक महासागर का पार्ट है। तो आप ये भी कह सकते हैं कि इसका माउथ या मुहाना अटलांटिक ओशियन है। आप ये भी कह सकते हैं कि इसका माउथ कहाँ है? कैरिबियन सी या कैरिबियन सागर। तो ये रिवर कितने कंट्री से होकर फ्लो करती है? तीन अलग अलग कंट्रियों से होकर फ्लो करती है। पेरू, पेरू के बाद ये कहाँ आएगी? कोलंबिया, कोलंबिया के बाद कहाँ आएगी? ब्राज़ील। ब्राज़ील में इसके मुहाने पर ही एक शहर है जिसका नाम है मकापा। यानी इस शहर का नाम क्या है? इस शहर का नाम है मकापा। मकापा मका ब्राज़ील में मकापा के पास पहुंचकर ये रिवर क्या करती है? डेल्टा बनाती हुई कैरिबियन सी या अटलांटिक महासागर में डेल्टा बनाते हुए अपने पानी को गिरा देती है। इसी नदी घाटी क्षेत्र में एक जनजाति स्टे करती है या एक जनजाति निवास करती है जिसका नाम है बोरो ट्राइब्स या बोरो जनजाति। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बोरो ट्राइब्स या बोरो जनजाति किस कॉन्टिनेंट की है, तब आंसर करेंगे Boro tribes South America continent या दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप की जनजाति है। और ये बोरो ट्राइब्स किस नदी घाटी क्षेत्र में रहते हैं, तब हम कहेंगे अमेज़न नदी घाटी क्षेत्र में बोरो ट्राइब्स या बोरो जनजाति पाई जाती है। साथ साथ Amazon river के तटीय क्षेत्रों में एक ग्रासलैंड भी पाया जाता है जिसका नाम है Selvas grassland. Selvas grassland, Selvas grassland भी किस कॉन्टिनेंट में है? सेल्वास ग्रासलैंड, सेल्वास ग्रासलैंड भी किस कॉन्टिनेंट में है? तो सेल्वास ग्रासलैंड भी साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में है, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में है। और ये किस कंट्री में पड़ता है? तो सेल्वास किस कंट्री में पड़ता है? ब्राज़ील में पड़ता है। ये क्या है? डेंस फॉरेस्ट या आप कह सकते हैं घने वन, घने वनों का क्षेत्र है जिसे ब्राज़ील में किस नाम से? सेल्वास के नाम से जाना जाता है। आप आगे बढ़ेंगे तो ये इस रिवर के बारे में देखेंगे कि इस रिवर की लगभग करीब 1000 क्या है। इस रिवर की ट्रिब्यूटरीज के बारे में अगर देखें तो अमेज़न की लगभग 1000 ट्रिब्यूटरीज रिवर या लगभग 1000 इसकी क्या है, 1000 सहायक नदियां हैं, जिसमें से दो ट्रिब्यूटरीज रिवर के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। ये एंडीज माउंटेन मान लेते हैं, एंडीज माउंटेन है और रिवर इस तरह से फ्लो कर रही है पेरू, पेरू से कोलंबिया, कोलंबिया से फिर किधर जा रही, ब्राज़ील की तरफ, और फिर ये अटलांटिक महासागर में डेल्टा बनाती हुई अपने पानी को गिरा दे रही। फिर हमने कहा कि यहाँ एक शहर पड़ता है, ब्राज़ील में ही एक शहर पड़ता है जिसका नाम है मनौस।
मनौस में नॉर्थ की तरफ से यहाँ की एक रिवर मिलती है जिसका नाम है नीग्रो। अगर नीग्रो रिवर के बारे में आपसे क्वेश्चन किया जाए, नीग्रो रिवर किसकी ट्रिब्यूटरीज या किसकी सहायक नदी है, तो नीग्रो ट्रिब्यूटरी किसकी है, तो अमेज़न की क्या है, अमेज़न की ट्रिब्यूटरीज रिवर है या अमेज़न की सहायक नदी है, जो कि मनौस के पास आकर ज्वाइन कर लेती है किसको, Amazon river को क्या कर लेती है, ज्वाइन कर लेती है। और इसके साउथ की तरफ से एक रिवर आती है जिसका नाम है मेडिरा रिवर, और मेडिरा रिवर भी किसको ज्वाइन कर लेती है, अमेज़न को क्या करती है, ज्वाइन कर लेती है। ये कौन सी रिवर है, मेडिरा। तो आपको ट्रिब्यूटरीज में लगभग अप्रॉक्स 1000 ट्रिब्यूटरीज रिवर है, लेकिन दो आपको याद रखना है, एक नीग्रो और दूसरा मेडिरा। नीग्रो नॉर्थ की तरफ से, जबकि मेडिरा साउथ की तरफ से आकर अमेज़न से मिल जाती है और फिर आगे बढ़ती है। और यहाँ हमने एक शहर आपको कराया है, कौन सा शहर, मकापा। मकापा शहर के बाद ही ये कहाँ चली जाती है, अटलांटिक ओशियन में डेल्टा बनाती हुई रिवर जाके गिर जाती है। मनौस ब्राज़ील में किसके लिए जाना जाता है, तो मनौस ब्राज़ील में किसके लिए फेमस है, ये रबर के लिए फेमस है। किसके लिए फेमस है, तो मनौस ब्राज़ील में किसके लिए फेमस है, ये रबर के लिए फेमस है या रबर के लिए जाना जाता है। तो ये रहा हम लोगों ने पढ़ा किसके बारे में, largest river of the world, विश्व की सबसे बड़ी नदी के बारे में, जिसका नाम क्या है, Amazon river. इसमें हमें ध्यान क्या रखना है कि विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है, largest river of the world Amazon river. किस कॉन्टिनेंट में है, साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट या दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में है। साथ ही साथ हमें याद रखना है longest river of the world के बारे में, नाइल रिवर है, किस कॉन्टिनेंट में है, तब हम आंसर करेंगे ये हमारा है अफ्रीका कॉन्टिनेंट या अफ्रीका महाद्वीप में। Second longest river of the world कौन सी है, विश्व की दूसरी सबसे लंबी नदी कौन सी है, तब भी हमें याद रखना है Amazon river है। अमेजॉन की कितनी सहायक नदियां?